हाँ, तो जैसा कि आपको पता है आज आपका टेस्ट है साढ़े आठ बजे, और एक बार चैप्टर को कंप्लीट रिवीजन के लिए शॉर्ट नोट्स मैंने बहुत ही परफेक्टली बना दिए हैं। जिसने चैप्टर पढ़ रखा है मेरे साथ में उनके लिए बहुत ईजी रहेगा, क्योंकि मैंने खूब जगह टेबल्स का, टेबल का यूज़ किया है, उन टेबल के अकॉर्डिंग और मेन मेन बातें रखी है, ज़्यादा वो नहीं रखी। खासतौर से अपना जो इंडिया पीपल वाली बुक है चैप्टर नंबर फाइव उसका भू संसाधन एवं कृषि यानी कि Land Resources and Agriculture, ठीक है, चैप्टर आपका रहेगा। <clears throat> इसमें सबसे पहले अपन बात करेंगे चैप्टर फाइव की भू संसाधन तथा कृषि की, ठीक है, चैप्टर नंबर ये फाइव तक खैर तो पढ़ लिया आपने। सबसे पहले बात करेंगे हमने भू राजस्व विभाग की, ठीक है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट। रेवेन्यू डिपार्टमेंट क्या करता है, वन मार्क्स में क्वेश्चन आएगा। तो ये भू उपयोग संबंधी अभिलेख रखता है कि भाई कितना लैंड का यूज करना है उसका कंप्लीट लेखा जोखा ही रखता है। Land use records are maintained, ये इसका काम है भू राजस्व विभाग का। फिर ये जो भू राजस्व विभाग जो, जो भी ए, कोई भी रिपोर्ट देता है तो रिपोर्टिंग क्षेत्र पर आधारित होता है। इसका जो भी इसका रिकॉर्ड होता है वो रिपोर्टिंग कितना रिपोर्टिंग क्षेत्र ये अस्थायी होता है, फिक्स नहीं होता, बेस्ड ऑन रिपोर्टिंग एरिया। लेकिन ये जो है अपना भारतीय सर्वेक्षण विभाग यानी कि the survey of India, इसका जो भी काम होगा वो फिक्स होता है, वो स्थायी होता है। यानी कि भारत की पहली बात तो ये दोनों में मेन ये फर्क यही है कि ये स्थायी होता है not fix, जबकि ये फिक्स होता है, स्थायी होता है इसका जो रिकॉर्ड होता है। दूसरा, भारत की प्रशासकीय इकाइयों के भौगोलिक क्षेत्र की सही जानकारी, इसको ठीक कर लेते हैं अपन। आप चाहो तो इसको मामूली से छोटा कर सकते हो, इसको इसको थोड़ा छोटा कर लेना ताकि इधर से आपको दिख जाएगा, ठीक है, ये चीज़। तो देखो, भारत की प्रशासनिक इकाइयों के भौगोलिक क्षेत्र की सही जानकारी, measuring geographical area of administrative units of units in India, ये इसका मेन काम है। और ये कुल भौगोलिक क्षेत्र टोटल ज्योग्राफिकल एरिया की रिपोर्ट देता है, ठीक है। जबकि ये जो देता है ये तो रिपोर्टिंग क्षेत्र पर आधारित होता है और इसका जो भी काम होता है वो स्थायी होता है, फिक्स होता है, ठीक है। ये छोटी मोटी वन मार्क्स में क्वेश्चन ऐसे अगर बने तो इसको उतार लेना। अगला जो है वो ये है कि भू राजस्व अभिलेख द्वारा अपनाया गया भू उपयोग वर्गीकरण बहुत इंपॉर्टेंट है। The land use categories as maintained in the land revenue records, उसमें कुल मिला के ये जो आपके हैं टोटल नौ है, टोटल कितना है, नौ है, ये नौ हो जाएंगे। नौ के नौ नाम याद कर लेते हैं अपन। पहला, वनों के अधीन क्षेत्र, फॉरेस्ट जिनको बोलते हैं, बंजर व व्यर्थ भूमि। देखो एक बात का ध्यान रखना, टू मार्क्स में क्वेश्चन ऐसा आएगा जिसमें सिर्फ आपको हेडिंग हेडिंग लिखोगे तो भी पूरे नंबर मिल जाएंगे, तो ये ध्यान रखना। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इन्हीं में से बनेगा, कोई चार ऑप्शन दे देंगे और पीछे पूछ कह देंगे कौन सा नहीं है फिर कौन सा है, ठीक है। दूसरा, बंजर व्यर्थ भूमि यानी कि बैरन एंड वाटरलैंड्स। तीसरा, गैर कृषि कार्यों में प्रयुक्त भूमि, land put to non agriculture uses. चौथा, स्थायी चारागाह क्षेत्र जहाँ पर ये पशु पशु वगैरह चरते हैं, परमानेंट पास्चर्स। पांचवा, विविध विविध तरु फसलों व उपवनों के अंतर्गत क्षेत्र यानी area under miscellaneous tree crops and groves.
छठा कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, कल्चरल सॉरी कल्चरेबल वेस्टलैंड, वर्तमान प्रतिभूमि करंट फेलोज, पुरातन प्रतिभूमि fallow other than current fallow, और निवल बोया क्षेत्र नेट एरिया सोन। कुल मिला के ये आपके जो टोटल नौ है वो भू राजस्व अभिलेख द्वारा जो वर्गीकरण है वो है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट ये भी। बात आती है साझा संपत्ति संसाधन की, कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज की। तो ये दो प्रकार का है बेसिकली, एक तो निजी भू संपत्ति यानी कि प्राइवेट लैंड, दूसरा साझा संपत्ति संसाधन कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज, ये दो हैं इसके प्रकार याद रखना। फिर कृषि गहनता, कृषि गहनता भी काफी ये फॉर्मूला है वन मार्क्स में, अगर आपसे कृषि गहनता का फॉर्मूला पूछे तो इस फॉर्मूले को आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। कृषि गहनता यानी क्रॉपिंग इंटेंसिटी, इसका फॉर्मूला हो जाएगा सकल बोया गया क्षेत्र यानी क्रॉस ग्रोस क्रॉपिंग एरिया या फिर निवल बोया गया क्षेत्र। निवल वाली बात अपने पड़ी, नेट निवल बोया क्षेत्र, नेट एरिया सोन, ठीक है। तो नेट क्रॉपिंग लिख सकते हो या फिर नेट एरिया सोन भी लिख सकते हो, नेट एरिया सोन बात एक ही है, इंटू हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई सौ। फिर नेक्स्ट टॉपिक, भारत में फसल ऋतुएं, क्रॉपिंग सीजन्स इन इंडिया। तो भारत में तीन ऋतुएं हैं, तीन वो हैं हमारे यहाँ पर ऋतुएं, आप सब जानते हो, ठीक है। कौन कौन सी? खरीफ, खरीफ की फसल, रबी की फसल और जायद की फसल। खरीफ जून से सितंबर, रबी अक्टूबर टू मार्च और जायद जो है वो अप्रैल टू जून। टाइम पीरियड भी याद रखना है और तीन कौन कौन सी फसल है वो भी याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। फिर कृषि के प्रकार, टाइप्स ऑफ इस हमारी फार्मिंग, तो इसके बेसिकली दो प्रकार है बड़े बड़े, तो सिंचित कृषि यानी इरिगेटेड Agriculture और वर्षा निर्भर कृषि यानी कि बारानी कृषि जिसको बोलते हैं रेन फीड या फिर बारानी। लेकिन सिंचित खुद दो प्रकार की होती है, अपन उस टाइम में पढ़ा था, रक्षित सिंचाई कृषि यानी कि जिसको अपन प्रोटेक्टिव बोलते हैं, दूसरी उत्पादक सिंचाई कृषि यानी जो प्रोडक्टिव होती है। और इसकी मैं बात करूं तो ये भी वर्षा निर्भर जो है बारानी है वो भी दो प्रकार की है, कौन कौन सी? शुष्क भूमि कृषि यानी कि ड्राई लैंड फार्मिंग और आर्द्र भूमि कृषि यानी कि वेटलैंड फार्मिंग। बहुत इंपॉर्टेंट है, हर मतलब सिंचित इरिगेटेड के भी दो दो पार्ट में डिवाइड है और जो वर्षा निर्भर है उसके वो भी दो पार्ट में डिवाइड है। ये है अपनी कृषि के प्रकार, टाइप्स ऑफ फार्मिंग, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। फिर बहुत बढ़िया चीज़ ये है, इसको बड़े ध्यान से समझना है इस वाले टेबल को। पहली बात तो ये कि खाद्यान्न फसल, फूड क्रॉप्स, तो फूड क्रॉप्स बेसिकली हमने जो भारत की बात अपन पूरी इसमें जितनी बात करेंगे भारत की Geography बात करेंगे, इंडियन Geography बात करेंगे। तो हमारी जो खाद्यान्न फसल है फूड क्रॉप्स, उसको हमने दो भागों में बांटा है, एक अनाज सीरियल्स, दूसरा दालें पल्सेज, दो में बांटा है। अनाज में हमने क्या क्या रखा है जो आपके इस कोर्स में है, राइस, चावल, वीट, गेहूं, ज्वार और बाजरा और मक्का, पांच है। राइस, वीट, ज्वार, बाजरा, मेज, बाजरा या फिर मिलेट बोल सकते हो लेकिन बाजरा भी सही है। चावल, गेहूं, ज्वार, बाजरा, मक्का। और दालें हमने रखी है, दालें रखी है चना और अरहर, अरहर का दूसरा नाम तुर भी है।
तो ये वेरी इंपॉर्टेंट अपन ने इसके अंदर रख दिया है, ठीक है। अब ये पहली बात तो ये आपको डिवाइडेशन का पता होना चाहिए, खाद्यान्न फसलें हैं कि, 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 क्या कितने प्रकार की, तो बोले दो प्रकार की, नंबर एक अनाज और नंबर दो दालें, ठीक है, सीरियल्स और पल्सेज। फिर बात आती है अब जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सी फसल किन राज्यों में होती है, किन स्टेट्स में होती है। जैसे कि चावल, मैं बात करूँ राइस की, तो राइस पश्चिम बंगाल में, वेस्ट बंगाल में, उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, हरियाणा के अंदर चावल सबसे ज़्यादा होते हैं। कोई कोई भी चार राज्य याद कर लो आप, बस फुल मार्क्स मिल जाएंगे। तो मैंने चार चार के चार्ट बनाए हैं। गेहूँ, वीट, वो आपके यूपी, एमपी, पंजाब और हरियाणा। फिर बात करते हैं ज्वार की, तो ज्वार बेसिकली महाराष्ट्र में, अकेले महाराष्ट्र में आधा हो जाता है, फिफ्टी परसेंट प्लस ज्वार तो महाराष्ट्र अकेले में होता है, ब्रैकेट में फिफ्टी परसेंट लिखा ना मैंने, इसका मतलब ये कि महाराष्ट्र में पचास परसेंट ज़्यादा महाराष्ट्र में हो जाता है। कर्नाटक, एमपी और आंध्र प्रदेश। फिर बात करते हैं बाजरे की, बाजरे में राजस्थान में बाजरा खूब होता है, महाराष्ट्र, गुजरात, यूपी, राजस्थान, ये बाजरा हो गया। और मक्का, मेज़, तो कर्नाटक, एमपी, बिहार, आंध्र प्रदेश के अंदर। बात करते हैं चना की, ग्राम, एमपी, यूपी, महाराष्ट्र, राजस्थान। फिर बात करें अपन अरहर या तुर्की, इंग्लिश में भी वो अरहर लिखा हुआ है नीचे देखो, अगर मैं बात करूँ अरहर लिखा हुआ है वो, ठीक है, अरहर की स्पेलिंग देख सकते हो, यूपी, कर्नाटक, गुजरात, एमपी, ठीक है। ये था वेरी इंपॉर्टेंट स्टेट। अब बात करते हैं ऑयल सीड्स की, ठीक है। अगर मैं ऑयल सीड्स की बात करूं तो ऑयल सीड्स के अंदर है मूंगफली, मूंगफली और तोरिया व सरसों, ठीक है। मूंगफली मतलब ग्राउंडनट, वो बेसिकली कौन कौन से स्टेट्स में होती है? गुजरात, राजस्थान, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। टीएन का मतलब है तमिलनाडु, ठीक है। और तोरिया व सरसों की बात करें, रेपसीड एंड मस्टर्ड की बात करें तो हरियाणा, एमपी, राजस्थान। राजस्थान अकेले में ध्यान रखना, मैंने लिखा है कुछ बात इधर, ये देखो, ये राजस्थान अकेले में वन थर्ड, ठीक है, अकेले राजस्थान में वन थर्ड जो है मूंगफली हो जाती है, सॉरी वो सरसों हो जाती है, सरसों और तोरिया की बात है, तो ध्यान रखना अकेले राजस्थान में वन थर्ड, एक तिहाई, ठीक है। बाकी हरियाणा, एमपी और पंजाब तो है ही। और अन्य तिलहन की बात करें, अदर ऑयल सीड्स की बात करें अगर अपन, तो वो सोयाबीन और सूरजमुखी है, सोयाबीन एंड सनफ्लावर है, ये दो हैं। इसमें कौन कौन से राज्य हैं, तो वो एमपी, महाराष्ट्र, ये दोनों मिला के नब्बे परसेंट, तो बस बाकी स्टेट्स के नाम लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अकेले नाइन्टी परसेंट दोनों जने करते हैं, सोयाबीन और सूरजमुखी को एमपी और महाराष्ट्र नब्बे परसेंट, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है, ये अन्य अदर वो, आ, मतलब ऑयल सीड्स है। बात करते हैं कुछ फैक्ट की, इन्हीं फसलों से रिलेटेड कुछ फैक्ट है जो सीधे सीधे वन वन मार्क्स में, क्योंकि अब आपको पता है कि वन मार्क्स का वेटेज थर्टी नंबर्स का है। तो भारत विश्व का ग्यारह परसेंट अनाज का उत्पादन करता है। सिर्फ बात करें सीरियल्स की, अनाज की, तो इलेवन परसेंट सीरियल्स ऑफ द जो वर्ल्ड है पूरे, उसका प्रोड्यूसर है इंडिया, उसका प्रोड्यूस करता है ग्यारह परसेंट अनाज अकेले भारत में पैदा होता है, बहुत बड़ी बात है। दूसरा, अनाज में यूएसए और चाइना के बाद में अपन तीसरे नंबर पे आता है भारत। यूएसए और चाइना के बाद हम थर्ड पे अनाज पैदा करने में, अनाज का मतलब सीरियल्स।
चावल मतलब गेहूं, गेहूं की कम से कम तीन हज़ार से ज़्यादा किस्में या वैरायटीज़ हैं, ठीक है। सॉरी वो चावल की, राइस की, सॉरी चावल या राइस की तीन तीन हज़ार से ज़्यादा किस्में हैं। किसकी? चावल या राइस की। और भारत विश्व का 21.9 परसेंट, इक्कीस पॉइंट नौ परसेंट चावल का उत्पादन करता है India. India 21.9 percent rice produce in the world, पूरे संसार में 21.9 परसेंट भारत में जो है पैदा होता है चावल। फिर आफ्टर चाइना चावल में हम सेकंड है, चावल में सेकंड है, जबकि गेहूं उसमें अनाज पैदा करने में ओवरऑल अनाज के अंदर हम थर्ड है, ठीक है। बात करते हैं गेहूं की, तो गेहूं भारत विश्व का, गेहूं के अंदर 12.8 परसेंट हम पूरे विश्व का पैदा करते हैं इंडिया में, मतलब प्रोड्यूस करते हैं पूरे संसार का, वर्ल्ड का, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। फिर बात करते हैं दालों की, ये तो अनाज हो गया। दालों की बात करें तो दालों में आपको सबको पता है कि प्रोटीन खूब होता है, तो मैंने प्रोटीन के ऊपर एरो बनाया गया, इसका मतलब कि प्रोटीन भरपूर होता है। और जो दालें होती है वो फलीदार होती है, ठीक है, यानी कि लेग्यूम क्रॉप्स होती है, इनमें फलियां लगती है, फलियों से फिर वो आपको पता है निकलती है। फिर देश के कुल बोए क्षेत्र का ग्यारह परसेंट, ये भी ग्यारह परसेंट, जैसे अनाज ग्यारह परसेंट है ना, वैसे ही जो हमारा देश है ना, हमारे भारत देश, भारत में जितने भी जो अनाज बोया जाता है, सॉरी मुख्य बोए गए क्षेत्र, उनमें ग्यारह परसेंट दालें पैदा होती है, ठीक है ना, ग्यारह परसेंट दाल पैदा होती है भारत की। और चने की होती है भारत में दो पॉइंट आठ परसेंट और अरहर की होती है दो परसेंट। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चना भारत में कुल बोए गए क्षेत्र, इंडिया के अंदर जितना क्रॉपिंग एरिया है, जितनी फसल की जाती है, उसका दो पॉइंट आठ परसेंट चना भारत में किया जाता है और दो परसेंट की जाती है अरहर तुर, और ओवरऑल दालें की जाती है ग्यारह परसेंट, ठीक है, बोए गए क्षेत्र का। फिर यहाँ पर मैंने ब्रैकेट बना के बॉक्स में लिखा है, देश के कुल बोए गए क्षेत्र का सोलह पॉइंट पाँच परसेंट भाग पर मोटा अनाज बोया जाता है, यानी कि the coarse cereals together occupy about sixty point sixteen point five percent of total cropped area in the country. तो उसका सोलह पॉइंट पाँच परसेंट भारत में जितना बोएगा क्षेत्र उसमें मोटा अनाज, मोटे अनाज में क्या क्या, जैसे कि ज्वार है, मक्का है, बाजरा है, ये ध्यान रखना। साढ़े सोलह परसेंट भारत में मोटा अनाज बोया जाता है, जितना भी हम खेती करते हैं ना उसका साढ़े साढ़े सोलह परसेंट, उसमें ज्वार बोया जाता है पाँच पॉइंट तीन, मक्का यानी मेज थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट, बाजरा यानी कि मिलेट बोल दो चाहे बाजरा बोल दो फाइव पॉइंट टू परसेंट, ठीक है। ये यहाँ पर भारत के अंदर जो है बेसिकली पैदा किया जाता है। फिर बात आती है यहाँ पर, तो वो है देश में कुल बोए बोए क्षेत्र का चौदह परसेंट गेहूँ। अपने यहाँ गेहूँ लिखा था ना, तो इस गेहूँ को कंटिन्यू लिख देना कि फोर्टीन परसेंट भारत के अंदर, जैसे यहाँ पर लिखा जो हम कुल प्रोडक्शन करते हैं, जो, जो पूरी खेती करते हैं, उसका फोर्टीन परसेंट गेहूँ पैदा, गेहूँ बोया जाता है। जैसे दालें कितनी ग्यारह परसेंट, वैसे ही जो आपके राइस है, ठीक है, राइस सॉरी वीट, राइस नहीं वीट, वीट जो है वो फोर्टीन परसेंट, यानी कि जो चावल गेहूं जो है वो चौदह परसेंट हमारे देश में बोए गए क्षेत्र के। ये सीधे सीधे फैक्ट है वन वन मार्क्स के, ठीक है।
और बात करते हैं नेक्स्ट, भारत विश्व में साढ़े उन्नीस percent, nineteen point five percent मूंगफली का उत्पादन करता है, ठीक है। India produce about nineteen point five percent of the world, पूरे संसार में जितनी भी मूंगफली होती है वो साढ़े उन्नीस परसेंट, लगभग बीस परसेंट इंडिया से मूंगफली पैदा होती है। फिर देश का कुल बोए क्षेत्र, total crop area in the country, वो तीन पॉइंट छः परसेंट है। जैसे भारत, जितनी भी भारत में खेती होती है ना, उसका तीन पॉइंट छः परसेंट के ऊपर मूंगफली होती है। हालांकि संसार की तो लगभग साढ़े उन्नीस परसेंट भारत में मूंगफली पैदा होती है, लेकिन खेती के हिसाब से हम सिर्फ और सिर्फ तीन पॉइंट छः परसेंट ही खेती मूंगफली करते हैं। फिर तोरिया व सरसों यानी कि रैपसीड एंड मस्टर्ड, इसमें देश का, ये कंट्री का जो वर्ल्ड में है वो ढाई ढाई परसेंट, कौन सा वर्ल्ड का नहीं, देश में। जैसे ये देश के अंदर मूंगफली कितनी पैदा की जाती है, भारत में जितनी भी खेती बाड़ी की जाती है उसका तीन पॉइंट छः परसेंट। वैसे ही भारत में जितना भी क्रॉपिंग एरिया है, जितना हमारा बोए गए क्षेत्र है, उस बोए गए क्षेत्र का ढाई परसेंट है वो तोरिया और सरसों पैदा की जाती है, और सॉरी बोई जाती है, ठीक है। फिर बात करते हैं रेशेदार फसलों की, फाइबर क्रॉप्स की। इसमें कपास आ जाती है और जूट, मेनली कपास और जूट है। कपास में कुछ फैक्ट है। पहली बात है कि छोटे रेशे वाली, अब आप मैंने आपको उस टाइम लिखाया था कि कपास की किस्म होती है, एक तो ये किस्म छोटे रेशे वाली यानी शॉर्ट स्टेपल, ये तो कहलाती है इंडियन, भारतीय कहलाती है। एक है लंबे रेशे वाली, लंबे रेशे वाली यानी कि लॉन्ग स्टेपल, ये कहलाती है अमेरिकन। ये दो हमारे यहाँ पर इसकी जो वैरायटी है फिर किस्म है। और आपको पता है ना जो उत्तरी भारत के अंदर अमेरिकन, इसको जो नरमा कहा जाता है, इस अमेरिकन को वो नरमा भी कहा जाता है। तो ये ध्यान रखना, नरमा किसे कहते हैं? अमेरिकन या लंबे रेशे वाली कपास को नरमा या लॉन्ग स्टेपल कॉटन को नरमा कहा जाता है। ये भी वन मार्क्स में आपको अपने नोट्स में अच्छे से पढ़ लिया था। ये इसके कुछ फैक्ट है। फिर एक फैक्ट और है, कपास के फूल आने के समय आकाश कैसा रहना चाहिए? तो बादल रहित होना चाहिए, मतलब बिल्कुल बादल साफ होने चाहिए, बारिश जैसा मौसम नहीं होना चाहिए। मैंने नोट्स में पढ़ा दिया था। Cotton requires clear sky during flowering, ये फ्लोरिंग है, ठीक है, फ्लोरिंग एक बार थोड़ा सा ठीक कर देता हूँ मैं, फ्लोरिंग है और ये स्टेज है, फ्लोरिंग स्टेज। फ्लोरिंग स्टेज का मतलब है जब कपास के फूल आते हैं, फ्लोरिंग स्टेज। ये ध्यान रखना कि कॉटन, कॉटन के लिए किसकी जरूरत होती है? वो क्लियर स्काई की जरूरत होती है। क्लियर स्काई का मतलब है कि जब आसमान एकदम साफ होना चाहिए, जब फ्लोरिंग स्टेज होती हो तब। आफ्टर चाइना सेकंड, और इस चाइना के बाद में भारत कपास पैदा करने में दूसरा देश है, सेकंड है अपन। और देश का लगभग 4.7% हम जो है यहाँ पर इस कॉटन को, जो भी हमारे देश में खेती की जाती है, बोए गए क्षेत्र यानी क्रॉप, टोटल क्रॉपिंग एरिया का 4.7% जो है कपास पैदा की जाती है कॉटन। और फिर कौन कौन से राज्यों में कपास या कॉटन बोई जाती है? तो गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना और पंजाब। चार चार नाम लिखने तो चारों लिख दिए। नंबर बात आती है दो जूट की। जूट का पहली बात तो यूज क्या है, उपयोग क्या है, तो मोटे वस्त्र यानी कोर्स क्लॉथ, थैला यानी बैग्स, बोरे सैक्स और सजावटी सामान यानी कि डेकोरेटिव आइटम्स बनाने के लिए जूट का प्रयोग किया जाता है। और थ्री फोर्थ लगभग 75% अकेले पश्चिम बंगाल के अंदर जूट का उत्पादन होता है, वेस्ट बंगाल में होता है। और इंडिया वर्ल्ड का 60 परसेंट उत्पादन जूट, लगभग 60 परसेंट पूरे संसार का जूट भारत में पैदा होता है। और इसके अलावा इस पश्चिम बंगाल का दो राज्य और है, बिहार और असम, यहाँ पर भी जूट थोड़ा बहुत होता है, हालाँकि लगभग लगभग पश्चिम बंगाल के अंदर सारा जूट हो जाता है। अब इनके अलावा कुछ अन्य फसलें और अन्य तिलहन फसलें जिनको बोला जाता है, अन्य ऑयल सीड्स, उसमें नंबर एक आता है शुगर केन, गन्ना। गन्ना जो है, गन्ने की बात करें तो ये थोड़ा सा मैं ऊपर कर देता हूँ, यूपी लिखा हुआ है, ठीक है, यूपी। गन्ने में यूपी अकेला 40 परसेंट यूपी में पैदा होता है गन्ना। कहाँ? यूपी में 40 परसेंट गन्ना पैदा होता है। और महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, तमिलनाडु ये चार राज्य और हैं। हालाँकि अकेले यूपी में 40 परसेंट गन्ना पैदा हो जाता है। उसके अलावा अगर वो स्टेट लिखना चाहते हो तो फिर वो स्टेट राज्य हो जाएंगे महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु। और ब्राज़ील के बाद में, ब्राज़ील के बाद में इंडिया सेकंड रैंक के ऊपर है गन्ना पे, शुगर केन या गन्ना पैदा करने में, ठीक है। और बात करें अपन तो 19 परसेंट उत्पादन विश्व का यहाँ भारत के अंदर मतलब वो हम करते हैं। पूरे संसार का 19 परसेंट प्रोडक्शन जो है गन्ने का शुगर केन इंडिया के अंदर होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। बात आती है चाय की, टी। तो आपको पहली बात तो ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है रोपण कृषि है, ठीक है, यानी कि ये प्लांटेशन क्रॉप है। दूसरे मैंने आपको ये लिखवाया था काली पत्तियां, हरी पत्तियां। काली पत्ती की जो चाय होती है, ब्लैक चाय की जो काली पत्तियां होती है, ब्लैक लीव्स होती है, और दूसरी हरी पत्तियां ग्रीन लीव्स होती है। तो काली पत्तियां किण्वन फ्रेगमेंटेशन होता है उसका, जबकि ये अकिण्वित होती है, यानी अनफ्रेगमेंटेशन होता है। ये वन वन मार्क्स अपन उस टाइम नोट्स पढ़ लिया था। फिर भारत में सबसे पहले खेती या क्रॉपिंग या Agriculture चाय का कब किया गया? तो 1840 में। कहाँ पर किया गया? असम में, असम की ब्रह्मपुत्र घाटी में सबसे पहले जो है चाय की खेती शुरू हुई, यानी कि tea plantation started in 1840 in Brahm Brahmaputra valley of Assam. चाय के अंदर भारत फर्स्ट है, किसमें? उत्पादन में। ध्यान रखना ये है प्रोडक्ट उत्पादन करने में, उत्पादन का मतलब हो गया प्रोडक्शन करने में, ठीक है, प्रोडक्शन में। और वैसे निर्यात में, निर्यात का मतलब होता है एक्सपोर्ट करना, जब यहां से माल को विदेशों में भेजना तो हम सेकंड है, चाइना के बाद में आते हैं सेकंड, ठीक है, हम दूसरे नंबर के ऊपर हैं। यानी कि ये भारत में क्यों, भारत में चाय खूब पैदा होती है, लेकिन चाय पीने वाले भी खूब है। भारत के लोग चाय प्रिय हैं, बहुत ज़्यादा चाय पीते हैं, इसलिए हम ज़्यादा बेच नहीं पाते क्योंकि यहीं खपत हो जाती है, ठीक है। तो चाय के निर्यात में हम सेकंड है और पैदा करने में हम फर्स्ट है, ध्यान रखना। प्रोडक्शन में इंडिया फर्स्ट है, लेकिन निर्यातक यानी एक्सपोर्ट करने में हम सेकंड है, ठीक। बात आती है कॉफ़ी की। कॉफ़ी विश्व का 3.4 परसेंट इंडिया के अंदर होता है और कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु बेसिकली तीन स्टेट के अंदर कॉफ़ी पैदा की जाती है। कॉफ़ी की तीन किस्में, थ्री वेराइटी है, मैंने आपको ट्रिक बताई थी। अली रोको, अली से तो बन जाएगा आपका अल एस से तो बन जाएगा अरेबिका, ली से बन जाएगा लिबेरिका और रो से बन जाएगा रोबस्ता, ठीक है। तो अरेबिका, रोबस्ता, लिबेरिका। और इंडिया की बात की जाए तो इंडिया के अंदर जो अरेबिका है, ध्यान से समझना, इंडिया के अंदर जो अरेबिका है ना, अरेबिका, ये देखो ये अरेबिका, इंडिया के अंदर अरेबिका सबसे ज़्यादा जो है वो पैदा होती है कॉफ़ी। अरेबिका अच्छी वैरायटी है, अच्छी किस्म की है, ये इंडिया के अंदर पैदा होती है। ये चीज़ समझ में आ गई होगी आई थिंक आपके। और बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, वो है कुछ फुल फॉर्म्स है, I A P, I A D P, P K V Y, R K V Y. I A A P का हो गया इंटेंसिव एग्रीकल्चर एरिया प्रोग्राम, गहन कृषि क्षेत्र कार्यक्रम। I A D P intensive agricultural district programme, गहन कृषि जिला कार्यक्रम। और P K V Y, P K V Y परंपरागत कृषि विकास योजना, मैंने इंग्लिश में नहीं लिखा, सेम टू सेम इंग्लिश है, परंपरागत कृषि विकास योजना। आर के वी वाई राष्ट्रीय कृषि विकास योजना। ये चारों वेरी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है, सीधे सीधे क्वेश्चन यहाँ से आएंगे, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। फिर बात करते हैं भारतीय कृषि, कुछ प्रॉब्लम्स है, कुछ समस्याएं हैं। प्रॉब्लम्स ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर, पहली तो ये कि अनियमित मानसून पर निर्भरता है, बिल्कुल dependence on erogative sorry eruptive erratic monsoon, कभी तो बारिश हो जाती है कभी नहीं होती है, लेकिन हम डिपेंड किस पर है, बारिश पर डिपेंड है। निम्न उत्पादकता है, लो प्रोडक्टिविटी है, प्रोडक्टिविटी अच्छी नहीं है यहाँ पर, पैदावार अच्छी नहीं है, क्योंकि हालांकि अब तो हम अच्छी अच्छी वैरायटी के बीज वगैरह ला रहे हैं अच्छे, वो तो मैंने आपको नोट्स में बताया रखा है। वित्तीय संसाधनों की बाध्यताएं हैं तथा ऋणग्रस्तता है। वित्तीय मतलब यहाँ के किसान गरीब हैं, उतना पैसा नहीं ले पाते, और ऋणग्रस्त का मतलब मैंने बता ही दिया था कि ये बड़े बड़े लोगों से ब्याज से पैसा ले लेते हैं, फिर चुका नहीं पाते, तो फिर वो इस हिसाब से वो ज़मीनें बिक जाती है, सब बातें नोट्स पढ़ी थी। Constraints of finance resources and independ independence, ठीक है। भूमि सुधारों में भी कमी है, लैक ऑफ लैंड रिफॉर्म्स, छोटे खेत तथा विखंडित जोत, small farm size and fragmentation of land holding, ये एच है लैंड होल्डिंग, ठीक है। फिर वाणिज्यकरण का भी अभाव है, लैक ऑफ कॉमर्स कॉमर्शलाइजेशन, व्यापक अल्प बेरोजगारी है, वास्ट अंडर एम्प्लॉयमेंट है। और बात करें थोड़ा सा इसको ऊपर लेख लेते हैं अपन इसको, तो ये है आपका कृषि योग्य भूमि का निम्नीकरण है, अभी उतनी खेती बाड़ी योग्य ज़मीन पूरी नहीं आई है, तो डिग्रेडेशन ऑफ कल्टीवेटेड लैंड, ये कुछ वेरी इंपॉर्टेंट आठ ऐसे कुछ कमियां भारत के अंदर हैं जो अपने देखी। बात आती है तो ये तो खैर रिपीट है, कुल मिला के ये आपके क्वेश्चन थे, ठीक है। तो बहुत ही शानदार है, पूरा चैप्टर रिवीजन आपका आई थिंक इसमें हो गया होगा। जिसने चैप्टर पढ़ा है उसके तो कोई डाउट रह नहीं सकता। और मैंने बिल्कुल बहुत ही छोटे, क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर, इस बुक का सबसे बड़ा चैप्टर मानता हूँ मैं इसको, इतनी बड़ी फैक्ट, इतना बड़ी थ्योरी इसके अंदर, बहुत ही शॉर्ट में दस बारह पेज आपके तो तीन चार पेज भरे होंगे मुश्किल से, उसमें पूरा चैप्टर कवर हो गया, क्योंकि मैंने टेबलों का यूज़ किया। बड़े ध्यान से आप इसको एक बार पढ़ लेना, बहुत ही शानदार। आपके साढ़े आठ बजे लाइव टेस्ट होगा, उसमें सभी को आना है और देखना कि क्या आपका रिजल्ट रहता है, ठीक है, ओके।